नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किसी भी पदाधिकारी द्वारा भ्रष्टाचार के कारण पद का दुरुपयोग कर मनमानी ढंग से कार्य किया जाता है या गलत ढंग से आदेश पारित किया जाता है तो आप इसकी शिकायत लोकायुक्त के समक्ष किस प्रकार करेंगे। तो चलिए, <clears throat> जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन शीघ्र मिलता रहे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर करेंगे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए हम लोग हम लोगों को किसी भी पदाधिकारी के भ्रष्टाचार का अगर पर्याप्त साक्ष्य है, चाहे वह आरटीआई के माध्यम से हो या किसी भी माध्यम से, आप लोगों को भ्रष्टाचार का साक्ष्य अगर पर्याप्त हो तो आप अपने अपने राज्य के लोकायुक्त के समक्ष शिकायत अवश्य दर्ज शिकायत दर्ज करने हेतु आप अनुसूची क में एक अपना परिवाद दर्ज करवा सकते हैं, जो पाँच प्रति में आपको कार्यालय में जमा करना होगा, इसका ध्यान रखेंगे। तथा आपको मजिस्ट्रेट के समक्ष एक शपथ पत्र देना होगा कि मैंने परिवाद में जो बातें दी है वह मेरी जानकारी में सत्य है। तीसरी बात ध्यान रखना है कि आपको वहाँ एक सौ रुपये का कोर्ट फ़ी लगेगा, वह कोर्ट फ़ी कोर्ट टिकट के रूप में आपको देना होगा। और अपना जितने भी परिवाद के लिए जितने भी कागजात देंगे आप, सभी एक एक पेपर पर अभी प्रमाणित होना चाहिए, माना सभी कागजात पर आप अपना साइन कर देंगे और अपना साइन करते हुए आप एक परिवाद दर्ज करवा सकते हैं। और एक आप लोगों को जो भी डॉक्यूमेंट्स देंगे उसकी आपको एक सूची ख में अपना दस्तावेज की सूची बनाकर पॉइंट टू पॉइंट आपको देना होगा, इसका भी खास ध्यान रखेंगे। यह देखें आप अनुसूची ख में मैंने अपना नाम और जिसके खिलाफ शिकायत दर्ज किया है उसी का यहाँ क्रम संख्या के द्वारा दस्तावेज की संख्या, दस्तावेज का संक्षिप्त वर्णन, स्वप्रमाणित या आप प्रतिलिपि अगर अटेस्टेड किया हुआ आपको मिला है तो वो भी दे सकते हैं। अभियुक्ति न उस पॉइंट में आपको क्या शिकायत है उस पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को यह एक अनुसूची ख में एक सूची बनाकर देना होगा, इसका ख्याल रखेंगे। और इस पांच प्रति को आपको कार्यालय में ही जमा करना होगा।
आप लोग इस प्रति को ठीक से टाइप करवा लेंगे, साफ से करवा लेंगे और यह आप खुद भी आप परिवाद दर्ज करवा सकते हैं या अधिवक्ता के माध्यम से भी परिवाद दर्ज कराएंगे। तो अधिवक्ता से यदि परिवाद दर्ज कराएंगे तो आप लोगों को वकालतनामा भी एक लगेगा। तो इस प्रकार यदि अधिवक्ता के माध्यम से आप परिवाद दर्ज कराना चाहते हैं तो आपको सात प्रति बना लेंगे, किसी भी परिवाद को दर्ज करवाएंगे, क्योंकि पांच प्रति तो आपको लोकायुक्त कार्यालय के ही समक्ष जमा करना होगा और एक प्रति अपने अधिवक्ता को देंगे तथा एक प्रति अपनी जानकारी के लिए खुद अवश्य रखेंगे। इसलिए आप कुल सात प्रति में अपना परिवाद के लिए कागजात तैयार करेंगे और सभी पेपर पर साइन कर लेंगे और यदि खुद से करेंगे तो आपको छः प्रति में अवश्य करना होगा। यह नियम है, आप इस सब का ध्यान रखेंगे। जय हिंद।